तू ही अप तू ही तप तू ही तल तक है तू ही तो फनक है तू ही तेरा लख है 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 इस पल में जियो वक्त को जाने ना तो अब दिल में जब आग है उसे बढ़ जाने तो फेरिशान की पहचान हो कुछ ऐसा कर देखाना के लाना लेगा ये जमाना ते लाना लेगा ये जमाना आदाब चेले दोस्तों स्वागत है आपका शो में आज डॉक्टर जाकरी हुसान दिल्ली कॉलिज से जो के 306 वर्ष पुरानी संस्ता है इससे बोल रहा हूं और आज का हमारा विशह है क्या आपने कभी सोचा है किया सभलता एक अफसर है जिसे हम क्या आपने कभी सोचा है किया सफलता एक अफसर है जिसे हम सफलता में बदल सकते हैं? धिंक पॉजिटिव और बी आप्टिमिस्टिक ये वो एक मंत्र है जो हमें कभी न रुखने की सीख देता है फिर परिडाम चाहे अच्छा हो या पुरा व्यापार में नुकसान, खेल में हार, कोई काम पूरा ना होना या किसी परीक्षा में फेल हो जाना ये हमारे जीवन का एक पहलू है लेकिन इसका दूसरा पहलू है अपनी विफलता को स्वीकार कर सफलता की ओर आगे बढ़ना ये संभव है अगर हम सकारात्मक सोच रखें और आशावादी बने हमारे जीवन का मकसद अगर खुश रहना है तो हम बड़े से बड़े लक्षे को भी हासिल कर सकते हैं आज हम इस विशे को समचने की कोशिश करेंगे दोस्तो इस विशे को शुरुआत करने के लिए हमारे एक महमान हमारे बीच में हैं बोस्टन से आये हैं डॉक्टर चेतन्या हिरेमात अब देखिए इन्होंने पॉजिटिव रहने के लिए आप्टिमिस्ट रहने के लिए क्या किया है मैं उनका थंडर लेना नहीं चाहूंगा वो ही खुद बताएंगे डॉक्टर चेतन्या प्लीज ताम आपने इतना बड़ा एक मुहीम छेड के रखी है बताएंगे तो खेर आप ही लेकिन आपको इसमें जो बादाएं आई जो प्रॉब्लम्स आई So how did you overcome those problems? People must have told you doctor forget about it this is nonsense idea How did you overcome? How did you keep your positivity and optimism? I have taken a undertaking where I want to unite not only the people but the entire spectrum of life and I have designed a world flag about five years ago and I would like to show the flag itself very quickly sir I'd like to explain the four features of this world flag the light green background reminds us about the environment and the second feature is this world has been there for billions of years and we want it to be that way so and that's why it's represented in the form of a clock without the needles so it's eternal and the third feature is it's based on the scientific tree of life so even a seven year old can recognize the symbols it starts with one o'clock bacteria and all the other living beings and as you can see at nine o'clock everything living in water ten o'clock is amphibians eleven o'clock the birds and all the mammals put together at twelve o'clock Thank you very much doctor Thank you very much, thank you for being in the show On the contrast, we have a gentleman who has a lot to complain about this again a viewer from the rural area My name is Syama Prasad Pandey, Gram Agasthipur, Jila Chandauli, Uttar Pradesh Now I'm going to say for my village to go to my village His name has happened in 2001 And from 2001, after every three years, it will rise again This is something that you will rise again And I'm going to say for the first two years You will be aware of that The trillion of the world is the trillion of the world And you will be aware of that And I have written to the Lord Thank you Thank you very much Pandeji You can be aware of the people who are watching वो उन्होंने पांडे जी की बात सुनी होगी, आपने दो स्पेक्ट्रम देखे, एक तरफ आप्टिमिजम, वो विश्व को एक सुत्र में पिरोके रखना चाहते हैं, और काफी हद तक उन्होंने मुझे लिखा कि काम्याब भी हो रहे हैं, और दूसरी तरफ आपने एक आप्टिमिजम कहिए, उसको मेंटेन किया जाए, मैं आप से सवाल पूछ रहा हूँ, आप में से कोई कहना चाहेगा, कैसे किया जाए? Sir, एक डॉक्टर थे, वो प्रैक्टिस कर रहे थे मतलब, उनका तो हाथ कट गया था, तो ऐसे मैं हमने बहुत जगे देखा है कि लोग हार मान जाते हैं, बोलते हैं, महर साथ ही हो गया, बुरा हो गया, मैं कुछ कर नहीं सकता, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने फिर पॉजिटिविटी देखो, तो यहां पर मेरा पॉइंट यह है कि जो एक्सिदेंट हो गया, उससे तो अब हम कुछ कर नहीं सकते हैं, लेकिन अगर हम, जैसे माइन में हमाई जो फोर्स आ रहा है, जैसे हम जानते हैं, जो भी हम सोच रहा है, उसको हम स्टॉप नहीं कर सकत है, हुआ तो उसके साथ बुरा, लेकिन जिनको हेल्प मिली, उनसे पूछा जाए, तो वो कहेंगे कि उनके साथ जो भी हुआ, आज उनकी वज़े से हमें यह सब मिल रहे हैं, बहुत अच्छी बात, एक मुझे एक कहानी याद आ गई, इन्हों ने जो कहा, डॉक्टर का, हाथ कर गया, यह सब हुआ, क्या एक बहुत बड़ा भगत, भगवान का भगत था, भगवान की मूर्ती पे रोज जाता था, फूल चड़ाता था, एक दिन भगवान प्रगट हुए, बेटा, क्या चा जाता हूँ, क्योंकि आप देखो, स्टैचू बने खड़े रहते हो सुवए से शाम तक, ऐसा आपका हाथ है, हिला भी नहीं सकते, तो एक दिन मैं आपकी जगे खड़ा होना चाहता हूँ, ताकि एक दिन आप आराम कर लो और मुझे भी कुछ तजुर्बा मिले, तो बोले ठीक है भईया, खड़े हो जाओ, लेकिन बोलना बत बिलकुल, पूरे दिन बोलना नहीं, कुछ हाथ पाउं हिलाना नहीं, स्टैचू की तरह खड़े रहना, नहीं तो गड़बर हो जाएगी, ठीक है भगवन, तो खड़े हो गए तो एक सेट जी आये, उन्होंने वहाँ पे कहा के भगवन, मैं एक नया बिजनस आज शुरू कर रहा हूं, तो मेरा ख्याल रखना, मेरे बिजनस को बहुत फ्लरिश करना, ये प्रातना की परशाद चड़ाया, चल दिये, गल्ती से उनका बटवा वहां गिर गया, अब ये जो सादू था, ये जो सेवक था, उसका मन करें कि मैं उसको बता दू करें तेरा बटवा रह गया, लेकिन भगवन ने बोला बोलना नहीं नहीं बोला, तो दूसरी देर में गरीब आया, बोला बगवन, तीन दिन से बच्चे बूखे हैं, कुछ इलाज करो बगवन, और जैसे उसने हाथ जोड़ा तो निगा चले बटवे पर बटवा उठाया, बोला बगवन तेरा बड़ा शुक्रिया, का बगवन ने मेरी सुन ली, वो बटवा लेके चल दिया विचारा, और तीसरी देर में एक सीमैन आया, जो जहाज चलाते हैं, कैप्टन ओफ शिप, के मैं पंदरा दिन के एक बड़ी जरनी पे जा तो यह प्रात्ना करके जैसे जा रहा था, उतनी देर में वो सेड़ जी आगे अपना बटवा ढूंडते हुए, पुलिस को लेकर के, उन्होंने उस नाविक को जो सेलर था, उसको पकड़ लिया, अब इस सेवक से यह तो कैसे सहा जाया कि किसी और गलत आदमी से अत्याचा हो रहा है, तो नहीं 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 इसने नहीं किया, वो गरीब आदमी था, उसने बटवा तुमारा लिया, अगरबर कर दी, तो उन्होंने उस नाविक को छोड़ दिया, और उस गरीब आदमी को पकड़ लिया, पुलिस ने, तो भगवान ने कहा रहे, क्या किया मुर्क तुफान में एक्सिदेंट होना बच जाता अगर ये जेल चला जाता तो, मैंने वैसा भी डिजाइन किया था, अब वो उसका एक्सिदेंट हो गया, होएगा, उसकी भी भी बीदवा होगी, तो मेरा कहने कार्थ ही है कि अगर पॉजिटिव रूप में देखो तो सब कुछ पॉजिटिव हो सकता है और हम लोग हैं जो सब चीदों को गोड़ को अबर कर देते हैं, नेगटिव सोच के मैंने आपकी वीड्यो यूटीव पे लेखी और मैंने आपको सुना कि एकसेब्ट दी रियालिटी जिल नाट है वन एपनी रिग्रेट मेन उस बात को माना एं अगोट 70% मांस इंप्रेबोर्स एं 90% मांस इंबूर्ट एंग्रेशंए तो यूदू बात को माना अने अगत स वाई वेकान ने कहा, कि whatever you think that you will be, if you think yourself a weak, weak you will be, if you think yourself strong, you will be. ये एक सच्चाई है जिन्दगी की, मुझे नहीं पता कितने लोगों ने इस बात को एक्सपेरिमेंट किया है, जी, क्या एक्सपेरिमेंट किया बताइए? If we are thinking that we are strong, then we are strong enough to, you know, come over all the obstacles, but if we are thinking we are weak or weaker enough, we are not able to, you know, come over that obstacle, so it's totally about mindset. Good, it's a mindset. जीज़ेंगे सच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् या भविष्य भर्माए, वर्तमान में जो जिये तो जीना आ जाए। यही है, यह जिंदगी का कसार है। Sir, first of all, I would like to say thank you very much. You don't know how did you help me in 12th board exams. Sir, positive रहने का मैं एक लाइव एक लाइव एक्जामपल हूँ. मेरे मुक टेस्ट एं फिर्स्टरम के ग्जाम चलिएए, I just got 40% and 50% marks in my first term. 60% marks in Mok test. And everyone was saying, to college नहीं जा पाएगा, कुछ नहीं कर पाएगा लाइगा लाइए. Teachers कहे रहे थे, parents कहे रहे थे, क्या करेगा, क्या करेगा, कुछ सोच, सोच, कुछ सोच. और फिर मैंने आपकी video YouTube पे देखी, और मैंने आपको सुना, कि accept the reality, then you will not have any regret. मैंने उस बात को माना, and I got 70% marks in pray boards, and 90% marks in board exams, and now I am here. All right. तो परशाद लाएओ के नहीं? Sir, मैं आपसे पुर्णा चाहँ कि आप हम सब के role model, आप हमारी inspiration है, तो sir, आपकी life में जब problem आती थी, तो आप कैसे optimistic और positive रहे कि अपने problems को face करें? Look, opportunity in the problem. Always simple. Every single problem in life will bring you another opportunity of one kind or the other. उसको घबराए भी ना, जैसे उस रड़के को उसने देखा, मैं यह कहता हूँ, अक्सर, जब हमारे साथ कुछ बुरा होता है, कुछ भी होता है, तो हम उसको स्विकार नहीं करते हैं कि हमारे साथ बुरा हुआ. हम कहते हैं, क्यों? वाई मी? मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? मैंने किसका क्या बिगाड़ा? यानि हजार सवाल हम करने लगते हैं और जो चीज सचाई हो चुकी है, उसको accept नहीं करते. The moment you accept, कि this is the reality of life, कि आज के दिन मेरे साथ यह हो गया, मैं क्लास में फेल हो गया, एक्जाम में फेल हो गया, accept कर लो reality, accept जहां कर लिया, आप आगे की सोचने लगोगे, कि मुझे आगे बढ़ना कोई बात नी, फेल हो गया तो कोई बात नी. मेरा यह परसनल एक्सपिरियंस भी है, कि adversities जब होती हैं, जब हम थोड़ा depressed होते हैं, negativities आती हैं, उसवकत अगर हमें अपने से जादा परिशान लोगों की तरफ, अपने से जादा deprived लोगों की तरफ, अगर हम देखें, तो हमें बहुत फिर एक motivation मिलता है, और फिर हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, माइंड सेट होता है, लेकिन अगर हम देख लें की हमारे पास ये facility है, इवन हमारे पास सारे अंग हैं, वो भी हमारे लिए बहुत बड़ा थियार है, आपको अपनी चोटी-चोटी परिशानी हैं मेरे खाल से, वो हम positivity में बदल सेखें, बहुत इसरी है, बिल्कुल ठीक, आप दूसरे का, लेकिन साथ में आप दूसरे का साहरा लेती है, जब आप किसी डिप्राइड को देखते हैं, फिर कहते हैं चलो मैं तो फिर भी अच्छा हूं। तो ये होता है, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि लाइफ में हमको अगर और अड्वर्सिटीज में पॉजिटिव सोचना है, तो ये तो बात एक रही कि आप किसी डिप्राइड को देख लीजिए, लेकिन अड्वर्सिटीज में अपने आपको पॉजिटिव रखना, इटसे कंडिशन ओफ यूर माइंड, और उसके लिए आपको कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई ऐसी घुटी नहीं है कि मैं आपको पिला सकूँ और आपको कल से पॉजिटिव रहने लगे, ये आपको डे टू डे रूप में आपको अपने आपको ट्रेन करना पड़ेगा, अपने आप माइंड को सजग रहके, अलर्ट रहकरके आपको अपने आपको चेक करना पड़ेगा हर समय, जहां जब आपका माइंड नेगिटिविटी में चला जाए, उसको कैसे पॉजिटिविटी में लाया जाए, किस प्रकार से उसको और उस तरह से आप अपने माइंड को ट्रेन कर सकेंगे, जिससे के धीरे धीरे वो आपकी आदत बन जाएगी, आदत जो बनाना है वो कोई एक दिन में आदत नहीं बनती है, समय लगता है अपनी आदत को बदलने में, अपने सभाव को बदलने में, उसके लिए आपको अपने आपको ट्रेन करना पड़ता है, एक ज़रा एक किसान की कहानी से समझ में आता है, जो मैंने आज सुबह ही पड़ी, सोचा आपके साथ शेयर करूँगा, एक किसान बड़ी मैनत करता हुआ, बुजर्ग किसान, एक दिन सुबह अपने घोड़े को समाल नहीं पाया, घोड़ा चंचल था, वो घोड़ा छुड़ा करके भाग गया घर से, रोसी रोसी उसके प अरे, किसान को वो कहता है, कैसे बाबा तुम क्या, इसमें बलाई क्या होगी, तेरा घोड़ा गुम हो गया, एक ही घोड़ा था, अगले दिन सुबह उठा, तो गोड़ा तीन और घोड़ों को लेकर के बापिस आगया घर पे, तो उसको बधाई देने आया, उसने का बधा चड़ा, और दोड़ने लगा, तो गिरा दिया घोड़े ने, उसकी टांग तूड़ गए, बुरा हुआ, आप तब हम सब देखेंगे तो बेटे का टांग तूड़ गई, जुरूर परेशान होंगे, और उसी पर उसी न फेर कहा उसको के तेरे बेटे की टांग तूड़ अगले दिन उस गाउ में नकसलाइट घुसा है, और जितने जवान लोग थे और टे-गटे थे सब को पकड़ के लेगे कि तुम भी ज़रा हमारे साथ नकसली बढ़ो, उसने इस लड़के को छोड़ दिया कि टांग टूटी हुए थी, इसमें को बहलाई हुए, इसमें को माइंडसेट पॉजिटिव रखा हुआ था, तो इसलिए हुआ ऐसे सोचता हुए. I am struggling with the idea that I might die. I decided the first stage I took was, I sent letters to all my enemies or people whom I have hurt through my life. अबी, आज हमारे बीच में एक सक्षियत हैं, जो इनको हम change maker कहते हैं, अलग नेटराजन जी, आप देखिए क्या कहते हैं, कि ये रोज सुभा उठकर के साथ जगे, साथ मटके पानी के भरके रखते हैं दिल्ली के पूरे इलाके में. आईए, आपसे मैं मिलाता हूँ, आगे सुनेंगे. संकल्प बिना, जीवन अधूरा है. इसलिए संकल्प नें और आगे बढ़ें. जीवन का कोई एक पहलू नहीं होता. हम इसे कई रूप में देखते और अपनाते हैं. दिल्ली के पंचीर पाक में रहने वाले 68 वर्षे अलग नटराजन भी जीवन के कई पहलूँ से गुजरे. लंडन में 32 साल तक बतौर इंजिनेर काम करने के बाद आप साल 2005 में भारत वापस लोटे. ये वो वक्त था जब आप कोलन कैंसर की बिमारी से बहार आए थे. कैंसर के बाद मुझे बहुत emotional difficulty था. वो भी overcome किया है. अभी पूरा system है, medical system है. सब को overcome करने के लिए है. तो मैं हारने का आदमी नहीं हूँ. मुझे no बेरा dictionary में नहीं है. प्यासे रहागिरों और मजदूरों की प्यास बुझाने के लिए आपने एक खास तरह की वैन तयार की. और दक्षन दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में 60 पानी के मटके लगाए. मटका मैन के नाम से मशूर अलग नेटराजन आज प्यासे रहागिरों और मजदूरों के लिए किसी मसीहा से कम नहीं है. आपके इस अनोखे तरीके को देखकर आज कई लोग आपसे प्रभावित हो रहे हैं. आप कहते हैं कि बदलाव लाने के लिए संकल्ब जरूरी है. क्योंकि संकल्ब ही है जो आपको कुछ पाने के लिए आगे बढ़ने की ताकत और होसला देता है. मेरी के देखिए इस प्रकार से चलता है समाज ये देश. मैं कहता हूँ कि बहुत से लोग जो नेगिटिव जब सोचते हैं तो नेटराजन जी जैसे आदमी को देखकर के वो पोजिसिटिविटी में बदलना स्वभाविक है अपनी सोच को. इस देश को कोई डूबा या खराब नहीं कर सकता जिस देश में ऐसे लोग हों. तो आपको कैसे जब colon cancer आपको हुआ, तो doctors ने क्या, did they declared you incurable or what was it? Whenever you're diagnosed with cancer or when I was diagnosed with cancer, the first thing you see is death in front of you. Death in front of you, yes. So, that fear I had for two, three days. So, after three days or three days or five days, I forget it, after struggling with the idea that I might die, I decided to, the first stage I took was, I sent letters to all my enemies or people whom I hurt through my life. And that was my first stage, including my wife who's here. Because in life you also offend your wife, especially men, men do that, you know. So, that was my first stage of overcoming it. And for me, life throughout has been sincerity, sincerity, sincerity. And even now, whatever I do, I try to do it in sincerity. For me, there's no positive or negative, which possibly is true. Very good. Yeah. So, whenever I'm struggling with anything, I always question, am I sincere? Because it's not easy to be sincere. People struggle with sincerity. And I'm still struggling with sincerity. And we all tend to become insincere. And that is very negative. Insincereity is very negative. So, for me, all the work I do today is based on sincerity. So, Natarajan, when you say there is nothing good or bad, it's what we make out of it. Yeah. We make things good or bad. Yeah. So, how do you keep yourself in that mind frame or in positivity or which you call sincerity? We all get trapped in egos. You know, even social work is an ego. If you, everything... If you don't keep it in check, then it is ego. But I don't think you have allowed your ego to come. It comes occasionally. It comes occasionally. See, that's very good. It's a good confession. Not many people accept that. Actually, in one of the shows, there was a question students asked me. How do we manage our time? So, I didn't know what to... I didn't know the answer, actually, because I was very bad in time management myself. As a teacher, you can say, when I'm speaking to people, talking, giving answer, nature also helps. It also gives you ideas. While you are in... I'm speaking to this, I'm speaking to you. I'm speaking to you. I'm speaking to you, where you're sitting, you're talking, you're talking, you're motivating. So, I was thinking, think as if it is, you have only 24 hours to live. Then, will you manage your time well or not? Then, people started saying, yes, we will manage our time well. Somebody said, I will... I said, what would you do? Say, first of all, I'll go to my mother and father and cry on their shoulder that I never treated them well, my parents. Pehle jaake unse maafi maangunga. Somebody said other thing. So, what I'm saying is that wasteful time, what we all do, we will stop doing all those things. So, what would you say to my viewers sitting home who are watching this show? Sincerity, sincerity, sincerity. Very good. Very good. Thank you very much for coming at the show. So, you can see, his mantra is sincerity and that is what makes you happy and probably successful as well in life. So, coming back on to the subject of positivity and enthusiasm and optimism, do you get some inspirations from people like Mr. Natarajan? Yes. And what thought comes to your mind when you meet people like him? Actually, Vivekananda has said this, Jeevee prayem ko Re Jayajon, Sejoon, Sebjeishishur, means Jeevee ko joh preem kartei usko ishper milte hai. So, my mind was actually a question that which jeep ko may seva karo? Because if you have a jeep too very shitty, such as the ashewake laiak nang. आपने आप से प्रेम करिये तो बेरी रेस्पेक्टेट डॉक्टर अभी मुझे जो मेसिज दिया उनसे मुझे ये कोशन का अंसर मिला को जो पानी छोडते है तो ये नहीं सोचते किस के सेवा के लिए सोचते है जिसको जुरूरत है उनको ही मिलते है तो ये मेरे ही सवा ये लग रहा है कि जिसको दूरुरत ढूरत है उनको ही सेवा करने चाहिए अब बाकि अब साहिए very good thank you sir, वाश송 मुझे छो पुजितिव को नीजरु करने के लिए रेकिटिव होता है तरह हमारी जो जो पुलिटिप्लाइ होता है और उसमें यह लेना चाहिए कि चाहिए कोई भी मोड आए किसी भी तरह की समस्या हो में हमें उसमें कमिया ना ढूंके हमें उसमें हमें सा पोजिटिविडी देखनी चाहिए Now we have with us another person who is a big motivator, Dr. Sonali Kataria. She started her career as a junior resident doctor at the ESI hospital. And she faced something challenging in her life when her own child was diagnosed as an autistic. And let's see her life, how did she not only manage that, but also she created a sunrise learning foundation. And in which now she is God knows how many children she is making their life better. Please come. Dr. Sonali Kataria. So would you like to tell us something more about yourself? How did you get on to this? It was only your own child that shook you. It was a very long neuroscience journey that I had as a doctor. I was at the peak of my medical career. I had a lot of research projects in my hand. and when I changed the course of my life. What happened? I had a lot of research projects in my life. I had a lot of research projects in my life. I had a lot of research projects in my life. I had a lot of research projects in my life. I had a lot of research projects in my life. प्रिटमीज है, अच्छे से पैरेंटिंग नहीं हुई है, के लेबल्स दिये जाते हैं, और उटिस्टिक बच्चों को जब उनकी दागनोसिस नहीं होती है, तो जब वो दागनोसिस मुझे मिली, तब मेरी जिंदगी का कोर्स चेंग हुआ, चेंग हुआ, चेंग हुआ, चे अच्छे से पहले की मैं बोलती, वाइ मी, यह ऐसा मेरे साथ क्यों हुआ, मुझे गौड ने खुदी आंसर दे दिया, ऐसा तुम्हारे साथ इसलिए हुआ, क्योंकि तुमको इतने सालों की पढ़ाई एजुकेशन इसलिए मिली, जिससे कि तुम इसी की नहीं, बल्की और बहुत बच्चों की हलप कर पाओ, उसके बाद, थैंक्फुली, मेरी फैंदी ने मुझे इतना सपॉर्ट किया कि मैं और बहुत अच्छे ट्रेनिंग प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्म् स कर पाई, इन फिल ओ उ उसे अपने आपको इतना इंपावर किया, क कि अपने और बहुत सारे बच्छों की भी भी help कर पाउं so that that is a big blessing for me in the form of my family जिन्की वजे से वो positivity निकल के थे जिन्की वजे से वो positivity निकल के थे तो ये बताई है दॉक्टर अभी आप कितने बच्छों को आपकी फांडेशन के जरीय से आप ये थे 22 चिल्डर बट वो आते हैं जाते हैं so overall we have helped in the last three years almost 56 children who have been with us जिन्की ना कि हम सर्फ बच्छों को ट्रें करते हैं बलकि उन्की मदर्स को सबसे जादा एंपावर करते हैं जिससे कि वो सबसे पहले accept करें कि क्या चालेंजिस हैं समझ पाएं कि चालेंज क्या है और दूसरा बच्चों को कैसे अब इस चालेंज के साथ दुनिया में जीना सिखाना है वो सीखें ना कि treatment के पीछे भागें अभी autism का कोई treatment या cure नहीं है उसका कोई cause या cure नहीं मिल पाया है इसलिए अगर मेरी आखें कमजोर हैं तो मैं या तो इसके treatment के पीछे भागती रहूंगे इसको ठीक कर दो या फिर एक चश्मा लगा लूँगी जिससे कि अब मैं सब कुछ देख सकती हूं अब मैं I am feeling empowered, I am feeling at par with the world तो वो जो टूल है जैसा कि एक चश्मा है वो स्किल सिखाना वो हम मदर्स को और बच्चों को सिखाने की कोशिश करते हैं जिससे कि they can come at par with the world और अपने चैलेंजिस के साथ वो जी पाएं विड दिगनिटी लेकिन डॉक्टर मैंने यह कहीं पड़ा था कि हमारे देश में हजार बच्चे जब पैदा होते हैं हजार बच्चों में से लगबग तीन या चार बच्चे प्रोटेजी चिल्डर्न पैदा होते हैं लेकिन जब तक वो पढ़ते हैं उनके अंदर कुछ ना कुछ खासियत होती है लेकिन माँ बाप, टीचर्ज उनको पहचान नहीं पाते और अल्टिमेटली वो बच्चे सोसाइटी में बर्डन बनके रह जाते हैं ऐसा होता है क्या? जी, ऐसा होता है, जैसा कि आउटिस्म के बारे में अभी मैंने कहा उनको आउटिस्टिक सवांट्स कहते हैं उनकी बहुत कम होती है पॉपिलेशन लेकिन होती है पर वो पहचान में नहीं आपाते हैं जैसा सर ने बोला उनकी स्ट्रेंथ आइडेंटिफाइ करना ही सबसे बड़ी ताकत होती है अगर माता पिता को उनकी स्ट्रेंथ बता दी जाए आपका बच्चा की बोर्ड पे बहुत अच्छा टाइप कर लेता है बोल नहीं सकता तो क्या हुआ वो लिख सकता है वो टाइप कर सकता है इतनी बड़ी शक्ति उनके माबाप को जब हम बताते हैं तो नहीं उनके पास एक अच्टेंस और पार आती है बलकि भुषी, वो जो खुषी होती है उनके मन की की अब मेरा बच्चा इस फील में जाएगा, इस फील में कुछ कर सकता है इतनी बढ़ एंपरिंग तो वो संफ ऑतिसम में होता है बहुत सारी और कंडिशन में भी होता है ऑनकी स्ट्रेंड इदिफा करना सिरफ सवांट नहीं generally, हर इंसान में आपमे, मुझ में कही नगी कितनी सारी strengths होंगी जो हम चुछ को नहीं पता हुण जो हम manifest Studios NOVA नहीं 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 दिखा पते अपने आपको पहचान नहीं दे पते कि मैं ये काम बहुत अफ़करता हूं क्योंकि हमारे environment में हमें मौका नहीं मिला या फिर हम अपने challenges, difficulties में खो गए हम अपने failures में खो गए हमने अपना dream, अपना सपना, अपना goal अपने सामने नहीं रखा So we need to give our 100% to the present moment Whatever we are doing right now, just give your 100% जितने भी challenges हैं, जितने भी, वो एक CD है बस वो एक CD की तरह आप लेते जाहिए और अपने goal की तरफ, dream की तरफ चलते जाहिए Don't lose vision of your dream जो आपका dream है वो आपको दिखता रहना चाहिए चारो तरफ कितनी भी negativity हो, कितनी भी challenges हो वो सिर्फ एक CD है, वो आपको आपके dream की तरफ ही ले जा रहे हैं वो आपको learning experiences ही दे रहे हैं आपसलूटली जैसे Swami Vivekanand ने कहा कि मनुष्य में इतनी ताकत है जितना कुछ सोचो, सब कुछ कर सकते हो आपकी कोई सीमा नहीं है लेकिन सीमा हम बांध लेते हैं, अपनी सीमा बना लेते हैं क्योंकि ऐसे समाज में पैदा हुए हैं fortunately or unfortunately कि जब बच्चा गुढ़ारियां चलने लगता है तब से मा कहती है कि पानी के पास मत जाना, आग के पास मत जाना जब तक आर्दस साल का बच्चा होता है तब तक रिस्क लेने की सारी capacity हम खतम कर देते हैं तो खेर, अभी बताईया आप में से कोई डॉक्टर साब से कुछ बात पूछना चाहे है अग्वेस्टन दोफना चाहे हैं तो मैम यह बताया थे क्या आपके लिए इतना बड़ा चाहन जो था नहीं सेखे, बल्कि और लर्न करें, और अर्न करें हम इनके लिए ऐसा सेटप बनाना चाहते हैं जिसमें यह खुद इंडिपेंदेंटली विट डिगनिटी अपनी लाइफ चीहें अपना लाइवलिवड खुद बनाएं And I want to take it really beyond, even beyond my own dream And we seek out support, we seek out acceptance We seek out acceptance I want to say in front of you, please If you know an autistic person or an autistic person who works for them, please support them Support them, they will definitely be a lot of support Thank you very much for coming on the show So, if we sum up today I will tell you four things You can be aware of your thoughts Only if you are very attentive what's happening within your body You start being aware of yourself That is the one thing I would like to suggest And it will not come overnight You will have to start working on it It is a practice which you have to continuously do Or if some people can meditate You can learn that much faster There is nothing either good or bad But our thinking makes them good or bad Your thoughts did not become your behavior And your behavior did not become your habit in one day So start working on it It is never late That's the message I am giving you We need to constantly correct our thoughts Then only slowly you will develop the positive thinking With that, thank you very much Khuda Hafiz Shabbat Khair Thank you Sh maneira Shabbat Shonda Sh disposable Oy니다 Shabbat Shady When do we create a present ев placement festival Sh pens And the immediate group group five of the master journey One झाल झाल